हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ रहूल पंडित राज की वड़े में हम बात करेंगे पांच अगस 2019 को होने वाली मंडे नाइट रो के बारे में जिसको लेकर हम सब काफी एकसेक्टिड हैं दोस्तो जैसा कि आप सबको पता होगा कि पिछले मंडे नाइट रो में ब्रोक लेसनर ने काफी बुरी तरह से सैथ रोलिंस पर ताबर तोड़ हमला किया था और जब सैथ रोलिंस को एम्बूलंस में ले जाया जा रहा था तब भी ब्रोक लेसनर ने सैथ रोलिंस पर एक F5 जड़ दी थी दोस्तो रोमन रेंज शाकर भी सैथ रोलिंस की मदद नहीं कर पाए थे लेकिन इस मंडे नाइट रो में क्या होगा क्या रोमन रेंज ब्रोक लेसनर से सैथ रोलिंस का बज़ा लेंगे दोस्तो मैं आपको बदा देता हूं 5 अगस 2019 की मंडे नाइट रो के ल आएगा ब्रोक लेसनर उसके भसूरी भर देगा और इसी बीच सैथ रोलिंस जखमी हालत में ब्रोक लेसनर के सामने आएंगे और ब्रोक लेसनर को चैलेंज देंगे कि वो हर हालत में ब्रोक लेसनर से उसका यूनिवर्सल टाइटल 2019 की समर स्लैम में छीन लेंगे और यही को बुरी तरह से गायल कर देंगे जिसके कारण सैथ रोलिंग्स के परती लोगों की सिंपती और ज्यादा भढ़ जाएगी और समर सलैम में होने वाले इस मैच के लिए लोग और ज्यादा एक्साइटिड हो जाएंगे दोस्तो अब बात यह आती है क्या मंडे नाइट रो में रोमन रेंज सैथ रोलिंग्स के मदद करने आएंगे तो ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता क्यूंकि WWE समर सलैम में रोमन रेंज की फ्यूड दैनल ब्रैन के साथ चलाना चाती है तो साइध ही रोमन रेंज ब्रोक लेस्टनर से सैथ रोलिंग्स का बदला लेने या फिर Roman Reigns Seth Rollins को बचाने आएंगे वो आप मुझे कमेंड के थुरू बता सकते हैं इसके अलावा दोस्तों अगर Summer Slam में WWE Goldberg वसिल Dove Jiggler का मैच सेट करना चाती है तो जाहिर सी बात है हमें आने वाली Monday Night Raw में Goldberg और Dove Jiggler एक साथ देखने को मिल सकते हैं और इसी बीच हमें इन दोनों के बीच तगड़ी बहस देखने को मिल सकती है लेकिन दोस्तों क्या आप Summer Slam में Goldberg का मैच दोव Jiggler के साथ देखना पसंद करेंगे या फिर किसी और सूपर स्टार के साथ वो आप मुझे कमेंड के थुरू बता सकते हैं